आज का पंचांग आज का दिशा शूल पश्चिम दिशा की तरफ रहेगा तो फिलाल के लिए पश्चिम दिशा की ओर यात्रा टाल दें तो चलिए जानते हैं आज के महा उपाई के बारे में आज के दिन श्री सूख्त का पाठ करें आर्थिक तंगी दूर होगी मेश राशी वालो स्वास्थि के प्रती सचित रहने की आवश्चक्ता है जीवन साथी का सहयूग मिलेगा आर्थिक योजना को बल मिलेगा कर्ज लेने की दिशा में सफलता मिलेगी व्रश राशी वालो आज आप खुद को एनरजेटिक में हैसूस करेंगे इस उर्जा के साथ जिस काम को करेंगे वो समय पर पूरा हो जाएगा तरक्की के कुछ ऐसे मामले सामनी आएंगे जिसमें जीवन साथी की सलहा आपके लिए फायदे मंद रहेगी कर्क राशी वालो आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा परेवार में किसी सदसे से थोड़ा विबाद हो सकता है बेवजह किसी के मामले में दखल देने से बचें सुडेंट्स को परिक्षा में अच्छे परिणाम मिलेंगे सिंग राशी वालो रचनात्मक कारियों में सफलता मिलेगी विरोधी सक्रिये रहेगा स्वास्थी के प्रिती लापरवाही नवरते आर्थिक मामलों में जोखिम न उठाएं इश्वर की आराध न करें कन्य राशी वालो आज आपका दिन फैबरेवल रहेगा आप काम में बेहतरीन परफोर्मेंस देने के लिए कुछ नया करेंगे सफलता जरूर हांसिल होगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा जीवन साथी आज आपकी पात सुनेगा तुला राशी वालो शासन सत्ता से सयोग लेने में सफल होंगे दामपत जीवन में ओदासीन रहेंगे रोपए पैसे के लेंदेन में सावधानी बरतें धन राशी की आशंका है सचेत रहें वरश्चिक राशी वालो आज मित्रों के सहयोग से रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं आपकी घर पर कोई शादी का प्रस्ता हुआ सकता है शाम को घर में छोटी सी पार्टी का आयोजन कर सकते हैं प्रोपर्टी डिलर के लिए दिन सही नहीं है मकर राशी वालो आज कोई नया काम शुरू करना आपके लिए फायदे मंद रहेगा चातरों को थोड़ी अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है आपके कुछ जरूरी कामों में अर्चन आ सकती है मीडिया कर्मियों को थोड़ी भागदोर करनी पड़ सकती है मीन राशी वालो आज आपका ध्यान धार्मिक कारियों में लग सकता है आप किसी धार्मिक इस्थल पर भी जा सकते हैं बिजनिस से थोड़ी परेशानी आ सकती है जीवन साथी से कोई सर्प्राइज मिल सकता है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही कलफिर से मुलाकात होगी नई राशी फल के साथ अपना दिन भर का खाल जानेने के लिए देखते रहे है कुंडली टीवी